दोस्तो आज मैं आपको एक बहुत छोटी सी कहानी सुनाँगा और उससे एक आपका बहुत बड़ा परपस सॉल हो जाएगा आपको एक बहुत बड़ी बात समझ में आएगी जो प्रॉब्लम शायद हम आम आदमी जिंदिगी में बहुत जादा जेलते हैं लगबग सभी लोग जेलते हैं उस प्रॉब्लम का आपको सल्यूशन मिल जाएगा सीधे सीधे बोलूँगा तो नहीं समझोगे ये कहानी आपको वो बात समझा देगी एक लड़का था उसका नाम था अनिकेत उसको क्या समस्या थी वो गुस्सा बहुत जादा करता था गुस्से पे कंट्रोल नहीं कर बाता था जरासा किसी ने कुछ उल्टा बोल दिया तो उसको चार गुनी बाते सुना देता था रिष्टे ही तोड़ देता था और कही बार तो अपने रिष्टेदारों से, दोस्तों से मार पिटाई भी कर लेता था अब उसकी गलती नहीं है, उसका गुस्सा कंट्रोल नहीं हो पाता था जैसे ही कोई दिल को चुबने वाली बात उसने सुनी और उसका गुस्सा आस्मान पे चल जाता था, दिमाग फट जाता था और वो गुस्सा अपने रिष्टेदारों दोस्तों पे या जिससे भी उसका इंटरेक्शन होता था उन पे निकाल देता था, इसलिए ही जादातर लोग उससे दूर रहने लगे धीरे धीरे दोस्त कम होते गए, रिष्टेदारों ने उससे मूँ फिर लिया यहां तक कि अपने माब भी उससे बचके ही रहते थे, ज़्यादा इंटरेक्शन नहीं कर पा दे थे क्योंकि कौन अपनी बेस्ती कराएगा भईया जब किसी इंसान से इंटरेक्शन होगा तो लड़ाईयां भी होंगी न लेकिन जब दूसरा इंसान लड़ाई करते ही, मार पिटाई पर उतराए, गाली गलोच पर उतराए, बिल्कुल पागल सा हो जाए तो उससे कोई भी इंटरेक्शन करना पसंद नहीं करेगा अब अनिकेद दिल का तो बहुत अच्छा इंसान था, लेकिन गुस्से पे कंट्रूल नहीं था, जीवन में वो बिल्कुल अकेला पढ़ गया इस बात का उसे बहुत दुक रहता था, भई हम इंसान है, हम एक सोशल लाइफ तो चाहिए ही ना, प्यार करने वाले, इज़त करने वाले चाहिए ही वो तीर्थ बहुत दूर पहाड़ों पे, बिल्कुल दुर्गम चड़ाईयों पे जाके एक मंदिर था, तो वहाँ अनिकेज जा रहा था, अकेले ही गया था, जाधा दोस्तों उसके थे नहीं, दर्शन करने की बहुत इच्छा हुई, तो अकेले ही वहाँ चला गया जो मंदिर तक जाने का रास्ता था ना, बहुत ही नेरो था, बहुत ही दुर्गम था, बहुत ही पतला था और साइड में नदी बहरे ही थी नीचे, जिसका करन जिसकी स्पीड बहुत ज़ादा तेज थी, मतलब इंसान घपरा जाए तनी तेज थी, पतले पतले रास्तों प उन योगी को देखके अनिकेत को कुछ अजीब सा महसूस हुआ, कुछ उनकी तरफ खिचाफ सा महसूस हुआ, मन करा कि उनके पास चले जाए, पहले तब वो दो-चार कतम आगे बढ़ गया, लेकिन फिर पीछे मुड़ा और उन योगी के पास चला गया, बहाँ जाके उसने योगी के पैर चुए, योगी ने उसको आशिरवाद दिया, जैसे अनिकेत ने उनके पैर चुए, आशिरवाद लिया, वैसे ही योगी बोलने लगे, उन्होंने का बेटा, कोई चीज तो ऐसी है, जो तुझे बहुत ज़ादा परिशान कर रही है, और आज से नहीं कई दिनों से परिशान कर रही है, ये तेरे चेहरे पे लिखा हुआ है, मुझे बता, मैं तेरा हल निकालूँगा, उनकी बात सुनके अनिकेत अचंबित सर रह गया, पहले तो अजीब सा खिचाव हुआ उन से उनके पास आया, और फिर उन्होंने अचानक से उसकी परिशानी के बारे में पूछ भी लिया, बहराल अनिकेत क्या करता, अपनी परिशानी योगी जी को बता दी, बता दी है कि उसको कितना गुस्सा आता है, सब उससे दूर रहते हैं, बिल्कुल अकेला पढ़ गया है, ये सुनके वो सादू मुस्कुरा दिये, उन्होंने का बस इतनी सी बात है न, मैं तेरे को एक पाउडर दूँगा, एक भस्म दूँगा, उसको थोड़ा थोड़ा पानी के साथ ले लियो, ऐसे नहीं लेना, जब भी तुझे गुस्सा आए, बहुत जादा गुस्सा आए, बरदाश्ट ना हो, सबसे पहले वो पुड़िया निकालके, थोड़ी सी भस्म, एक चुटकी बर भस्म पानी के साथ ले लियो, उसके बाद तेरा गुस्सा अपने आप शान्त हो जाएगा, दीरे दीरे सब लोग तुझे पसंद करने लगेंगे, तेरे दोस्तियार बन जाएंगे, और रिष्टदार तुझे प्यार करने लगेंगे, सादू मारा जोटके अंदर गए, और वहाँ से एक पुडिया बना के लिया है, और उन्होंने अनिकेद को दे दी, अनिकेद बहुत खुश हुआ, जितना अनिकेद इन सब चीजों से भोचक का था कि अचानक से सादू से मिलना भी हो गया, उन्होंने उसकी समस्या भी बुश लिए और हल भी दे दिया, उतना ही उसे खुशी भी हुई, कि शायद अब मेरा इलाज हो जाएगा, शायद अब मैं सही हो जाऊँगा, वो पुडिया लेके हाथ जोड़के अनिकेद मंदिर की तरफ चला गया, उपर जाके मंदिर के शांती से अनिकेद ने दर्शन किये, प्रसाद खाया, उसके बाद जब वो वापिस जा रहा था, तो वही पे वो सादू योगी बैठे हुए थे, दूर सही योगी ने अपना हाथ ख़ड़करके अनिकेद को आशिरवात्सा दिया और जाने का इशारा कर दिया, अनिकेद चुपचाब चला गया, घर पहुँचने के बाद अनिकेद ने उस सादू मात्मा की बात को ध्यान रखा, उस पुड़िया को हमेशा अपने पास रखा, जब भी अनिकेद को गुस्सा आता, वो गुस्सा छोड़के सबसे पहले पानी और वो पुड़िया में से थोड़ी सी भस्म निकालके खा लेता, उसके बाद उसका गुस्सा बिलकुल शान्त हो जाता, और अगर शान्त भी ना होता तो गुस्से की तीवरता कम हो जाती, धीरे धीरे अनिकेद के दोस्त भी बनने लगे, अनिकेद के रिष्टेदार भी उसे पसंद करने लगे, माबाब भी उसको पसंद करने लगे, जितना लोग उससे दूर भागरे थे, उतना ही दीरे दीरे लोग उसके पास आगे दुबारा उस पुडिया ने एक जादू सा कर दिया कुछ हफते ही हुएते एक अत महिना ही बीता था कि अनिकेट की जिंदिगी बदल गई लेकिन वो पुडिया खतम होने लगी बहुत थोड़ी सी भसं बागी थी किया दो बार की बागी थी अनिकेट को घवराट हो गई कि अगर ये बसं खतम हो गई तो मेरी पुरानी सिंदिगी वापिस आ जाएगी कोई मुझे पसंद नहीं करेगा मैं सब पे गुस्ता करूंगा और सब मुझे छोड़के चले जाएंगे दो दिन तक अनिकेट सोनी पाया फिर उसने सोचा क्यों ना मैं महराज जी के पास दुबारा चले जाओ सफर दूर का था लेकिन जिन्दगी ज़ादा जरूरी थी इसलिए अनिकेट पुडिया लेके थोड़ी सी बस्म लेके और सादू महराज के पास बहुत दूर की यातरा करने के बाद काफी चलने के बाद अनिकेद उसी गुफा के पास पहुँच गया। लेकिन महापे अब कोई सादू माराज नहीं थे। बहुत जोर जोर से चलनाने लगा, आवाज देने लगा कि शायद कई दूर हों तो सुन ले। लेकिन किसी ने उसकी बात नहीं सुनी, एक तो महाँ जो नदी बह रही थी, उसकी आवाज इतनी तेज थी, बहुत देर तक इंजार करने के बाद फाइनली अनिकेद ने हार माल ली। वो समझ गया कि अब उसे वो सादू माराज नहीं मिलेंगे, उसका बुरा वक्त चालू हो गया है। मैं निरंतर चलता रहता हूं, यात्राएं करता रहता हूं, मुझे जाना पड़ेगा, मैं तुम्हारा हल, तुम्हारी दवाई इस दिवार पे लिखके जा रहा हूं, इसे समझ लेना। उसके बाद लिखाता, बेटा ये जो मैंने तुम्हें भस्म दी थी, ये कुछ नहीं है, सिरफ राक है। इसमें तुम्हारी बिमारी का इलाज करने की शमता ये शक्ती नहीं थी, वो शमता थी तुम्हारे खुद के अंदर। ये भस्म देने से क्या फाइदा हुआ, जब भी तुम्हें गुस्सा आता होगा, वो जो शन है न, जिस शन में वो गुस्सा तुम्हारे सिर पे चड़ जाता है, अपनी चरम सीमा पे पहुंच जाता है, उस शन पे उस गुस्से को ना निकालके, रियाट ना करके, तुम सोचने का मौका मिल जाता है, तुम्हारा दिमाग ये सोच लेता है, कि इस गुस्सा करने से क्या-क्या बुराईयां हो सकती है, क्या-क्या परिशानियां आ सकती है, कुछ शन ही बहुत होते हैं दिमाग को सोचने के लिए, लेकिन अक्सर हम इनसान क्या गलती करते हैं, जिस पुडिया ने चमतकार करती है। इस बात को ध्यान रखना और तुमारी समस्या जीवन भर के लिए हल हो जाएगी और तुम जीवन में खुश रहोगे लोग तुमारे पास रहेंगे। इस बात का एहसास करके और मंदिर के दर्शन करके अनिकेद वापिस चला गया। घर जाने के बाद आगे से जब भी उसे गुसा आता वो चार शण सिरफ सोचने में लगाता या चाह सिरफ पानी पी लेता उसके बाद उसका गुसा बहुत जादा शान्त हो जाता। रियक्शन तो जरूर देता लेकिन इतना तीवर इतना एक्स्ट्रीम रियक्शन नहीं देता कि लोग उससे चिणने लगे और अफरत करने लगे। इस स्वभाव के बतलाव से अनिकेत का जीवन बदल गया और आपका भी जीवन बदल सकता है। चार शण सिर्फ सोचने में लगा दो कि इसके कॉंसिक्वेंसिस क्या होंगे या जिस इंसान पर मैं गुस्ता कर रहा हूं क्या वह वाके में इतने गुस्ते के लायक है। या उनकी बात का आपको मतलब समझ में आजाए सिर्फ चार शण वह गुस्ते को रोक लो चाहे पानी पी लो चाहे कुछ सोच लो उसके बाद अपना रियक्शन देना। इतना ही कर लोगे तो आपकी सिंदगी बदल जाएगी और बहुत अच्छी हो जाएगी और जो आपका शॉर्ट टेमपर है जो बहुत गुस्ता करने की आदत है वो बिल्कुल सही हो जाएगी बिल्कुल सही नहीं भी होगी काफी हद तक सही हो जाएगी ठीक है ना? All the best, thank you अच्छी हो!